स्टूडेंट्स, बिगिनिंग फॉर Vikunj में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं क्लास नाइन्थ ज्योग्राफी के chapter number two physical features of India. ये इस चैप्टर का पार्ट नंबर फोर है और पार्ट नंबर फोर में भी ये जो northern plain जो हमारा लास्ट टॉपिक चल रहा था ना पिछले वीडियो में, उसी को हम कंटिन्यू करेंगे हमारे इस वीडियो में भी। हमारा जो northern plain वाला जो टॉपिक था उससे पहले हमने हिमालय रेंजेस हम डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरीके से किन किन कैटेगरीज में जो हिमालय की जो रेंजेस है उनको डिवाइड किया गया है, कौन कौन सी है, क्या क्या उनकी स्पेशलिटीज़ है, किस तरीके के डिफ्रेंसिएशन है, तो वो भी आप देख सकते हो, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके अलावा हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा का देखा था कि जो northern plains हैं बेसिकली वो फॉर्म्ड कैसे होते हैं, कौन कौन सी मेन रिवर्स हैं, लाइक लाइक गंगा है, इंडस एंड ब्रह्मपुत्रा है जिनसे और उनकी जो ट्रिब्यूटरी है उनके द्वारा जो northern plain है वो फॉर्म होता है। ये भी देखा कि वहाँ पे लाइक एलुवियल सॉइल है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंसली वो पॉपुलेटेड होता है, ठीक है ना। और कई जगहों पे आपको रिवर राइन आइलैंड देखने को मिलते हैं, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी वहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो ये बेसिकली हमने कुछ एक चीज़ें इसके बारे में देखी थी और ये भी देखा था कि ऑन the basis division देखा था northern plain का on the basis of river, ठीक है ना, कि किस तरीके से जो रिवर्स के बेस पे जो northern plain है हमने उसको डिवाइड किया था कि जो पंजाब प्लेन्स है, गंगा प्लेन्स है, ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके थे। और एक लास्ट चीज़ जो हमने उस वीडियो में डिस्कस की थी वो क्या थी कि हमें जनरली लगता है कि जो northern plains हैं वो अधिकतर फ्लैट एरियाज हैं, उनमें किसी भी तरीके के कोई relieffeatures नहीं पाए जाते, बट ये ट्रू नहीं है, ऐसा नहीं है। northern plains में भी अपने कुछ relieffeatures पाए जाते हैं और उन्हीं के बेस पे अगेन हम जो northern plains है उसको डिवाइड करते हैं, तो उसका डिवीजन किया जाता है। वो किस तरीके का डिवीजन है, किन किन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, वही आज हम बात करने वाले हैं। तो आपके सामने इसीलिए मैंने देखिए फ्लो चार्ट्स में चीज़ों को मैं मेंशन कर रही हूँ जिससे कि आपको चीज़ों को समझने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो on the basis of relief feature अगर मैं northern plains की बात करूँ तो हम उनको मेनली फोर ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। चार मेन बड़ी कैटेगरीज हैं, कौन कौन सी है पहले नाम जान लेते हैं। बाबर, ठीक है ना, क्या है भाबर, भाबर, ओके, तेराई, भांगर एंड खादर। क्लियर, क्या है भाबर, तेराई, बांगर एंड खादर, ठीक है। अब देखते क्या है। इसके लिए मैंने देखा एक छोटा सा ना फिगर बना के कोशिश की आपके लिए डिस्क्राइब करने की। देखिए जब भी कोई नदी होती है ना, जब वो हिमालय से निकलती है, ठीक है ना, जब भी हिमालय से निकलती है तो उस टाइम पीरियड पे वो क्या है बड़े बड़े पत्थरों के, कंकड़ों के बीच से होकर निकलती है, है ना। जब वो ऊपर स्लोप से आती है, लाइक शिवालिक्स वगैरह से जब नदियाँ होकर आती हैं तो वो क्या है नैरो चैनल्स में होती है, मतलब नैरो बेल्ट्स में के थ्रू क्या है वो बहकर आती है, क्योंकि रास्ते में पत्थर मिलते हैं तो अपने डायरेक्शन चेंज कर लेती है, ठीक है ना। और पत्थरों की वजह से उनकी जो स्पीड है वो थोड़ा सा फिर भी कम हो जाती है। तो जो पत्थरों वाला जो एरिया है ना उसको हम क्या बोलते हैं भाबर, क्योंकि हिमालय से क्या है कुछ एक पत्थर भी तो साथ में उनके साथ आते हैं ना, इस तरीके से जो मतलब पहाड़ी जो एरियाज है वहाँ पर, तो वो एरिया क्या है भाबर, ठीक है। नेक्स्ट आता है जब वो क्या नाम एक तरीके से थोड़ा नीचे की तरफ आती है नदियाँ नदियाँ आपकी और दोबारा से रीमर्ज हो जाती है और बहुत स्ट्रॉन्ग जो स्ट्रीम्स है वो कन, उसमें कन्वर्ट हो जाती है और उस वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा किस तरीके का wet swampy and marshy region create हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर बड़े अच्छे अच्छे पेड़ पौधे होते हैं, बड़े बड़े जंगल देखने को मिलते हैं, जंगली जानवर उन जगहों पर बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा पेड़ पौधे होंगे जंगली जानवर भी आपको देखने को मिलेंगे। तो इसी वजह से काफ़ी सारे वाइल्ड लाइफ national parks वगैरह भी बनाए गए हैं, जैसे दुधावा national parks है, वो भी इसका एक एग्जाम्पल है। तो ये देख सकते हो कि उन नदियों के उन रास्ते से आने की वजह से वहाँ पर बड़े-बड़े पेड़ बेसिकली उग जाते हैं। और कई बार तो क्या करना पड़ता है, जंगलों को साफ करना पड़ता है, जिससे कि वहाँ पर एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ को एक तरीके से, या फिर जो लोग हैं, जैसे कि आपको पता है ना जो माइग्रेंट्स वगैरह होते हैं, ठीक है ना, उनको रख रहने के लिए जगह चाहिए होती है, तो वो सेटल डाउन करने के लिए भी हमें क्या है उन जंगलों को साफ करना पड़ता है। जैसे कि pakistan से आए हुए माइग्रेंट्स को रहने के लिए जब जगह चाहिए थी तो इसी तरीके से जंगलों को साफ इस तरीके से वहाँ पर किया गया था। क्लियर है? तो वो क्या कौन सा हिस्सा होता है, तेराई। तेराई कौन सा हिस्सा है बेसिकली, जहां पर जब क्या है जो नैरो बेल्ट के बाद दोबारा से जो नदियां हैं वो स्ट्रीम्स के साथ मिल जाती हैं, है ना, रीमर्ज हो जाती हैं और दोबारा से एक अच्छा फर्टाइल एरिया क्रिएट हो जाता है। नेक्स्ट आता है भांगर और खादर। देखो भांगर और खादर दोनों बड़े रिलेटिव से हैं। कैसे हैं रिलेटिव? जब नदी और आगे तक बढ़ती है तो एक रीज़न ऐसा होता है जो हर साल रिन्यू हो जाता है, नदी के बिल्कुल पास का हिस्सा जो होता है, जो बाढ़ आने की वजह से क्या है हर साल रिन्यू हो जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, खादर, जिसको हम newalluvium भी कहते हैं। और इसको हम क्या है यहाँ पर यंगर डिपॉजिट्स हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो बाढ़ आती है तो किनारे किनारे पे क्या है जो मिट्टी है वो उसकी दोबारा से रिन्यू हो जाती है हर साल, ठीक है ना। तो इस वजह से वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल होती है और इस तरीके की उसके बिल्कुल नदी के आसपास की जो सोइल होती है वो इंटेंसिव एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। और वहीं पर उस सोइल से थोड़ा सा और उसके नदी से थोड़ा दूर की तरफ का जो एरिया होता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, भांगर बोलते हैं और oldalluvium भी बोल देते हैं, जो कि क्या एक तरीके से थोड़ी सी क्या है कम फर्टाइल होती है। और northern plain के अधिकतर हिस्से क्या है oldalluvium वहाँ पर पाई जाती है बेसिकली, जिसके अंदर क्या है कैलरस डिपॉजिट्स, that mean कंकर के भी कण हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। और इसके अलावा क्या है कि जब यहाँ पर भी थोड़ी बहुत बाढ़ वगैरह आती है नदियों में तो यहाँ पर भी हमें कुछ और भी इसके खास फीचर्स देखने को मिलते हैं। एक चीज़ जो हमारी पिछली वीडियो में रह गई थी, I hope so कि आपको समझ में आएगा तीनों में क्या डिफ्रेंसिएशन है, भाबर क्या है आपका, तेराई क्या है, भांगर क्या है और खादर क्या है। एक और चीज़ थी क्या थी, दोआब मैंने आपको बताया था, वो भी मैंने यहाँ पे मेंशन किया। दो और आब, ये दो शब्दों से मिलकर बना है। दो का मतलब होता है टू और आब का मतलब होता है वाटर। तो दोआब का मतलब क्या हो गया, लैंड बिटवीन टू रिवर्स, ठीक है ना। That means कि दो नदियों के बीच की जो ज़मीन है उसको हम क्या बोल देते हैं, दोआब। जैसे पंजाब है तो पांच नदियों से मिलकर जो क्या बना है वो उसको हम क्या बोल देते हैं, पंजाब, ठीक है ना। तो group of five rivers, that means Punjab, okay. तो ये क्या था आपका, वो क्या आपका northern plains का डिवीजन था on the basis of relieffeatures. Clear है? इसको लेकर मैंने पिक्स वगैरह मैप्स वगैरह सब अटैच किए जिससे कि आपको क्लियरली चीज़ें समझ में आ सके। So thanks for watching and good luck student. अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।